हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में हम बात करेंगे DC versus PBKS Dream11 prediction की ग्रैंड लीग लिहाज से। कल ग्रैंड लीग में धमाल मचाई, स्मॉल लीग में भी धमाल मचाई, आज फिर कुछ वैसा करना है। लेकिन उससे पहले आपको ये चीज दिखाना चाहूंगा कि कल कितनी प्राउड मोमेंट थी मेरे लिए। हमारी ही FORECAST फैमिली से 33 करोड़ वाली लीग, सबसे बड़ी मेगा जीएल, करोड़पति सबको बनना है, केवल 8 रैंक दूर वहां से FORECAST फैमिली से राहुल रह गए। ये डीपी आप देख सकते हो cric11 forecast की, नंबर 9 पे आए हैं। जिस जिसने 33 करोड़ वाली लीग ज्वाइन करी है अभी जाके चेक कर लो, 33 करोड़ वाली लीग खोलो, रैंक 9 पे ये देखने को मिलेंगे आपको। डीपी देखो इनकी, cric11 forecast family member. ऐसे ही आज आपने मुझे प्राउड करना है, लेके आनी है ग्रैंड लीग रैंक्स, और 9 क्या 1 भी एम करेंगे और लेकर भी आएंगे। विश्वास खुद पे रखना है। रेंचो बोलता था, थ्री इडियट्स मूवी देखी है ना, सक्सेस के पीछे भागो, कामयाबी करो, सक्सेस अपने आप आएगी। इनफैक्ट ये बोलते थे, मैंने भी गलत बोल दिया। लेकिन दूसरों के पैसे देखकर भागोगे उनके पीछे तो घंटा कुछ नहीं मिलेगा, वो अपनी जेब भरते रहेंगे, आपको कुछ नहीं मिलेगा। फिर आप कहते क्या रहोगे कि हम जिसको फॉलो करते हैं वो करोड़पति है, हमारे पास कुछ नहीं है। मैंने पहले दिन से यही बोला आपको, यहां आप जीतोगे, मैं करोड़पति हूं कि नहीं उससे घंटा कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, क्योंकि आपको जीतना है वहां फर्क पड़ता है। आपको डिसाइड करना है आपको क्या चुनना है, करोड़पतियों को फॉलो करना है जो प्रमोशन कर करके करोड़पति बन गए हैं, या उनको जो आपको बनाएंगे, मर्जी आपकी है, ठीक है। ये हमारा 3 दिन से स्मॉल लीग का रिजल्ट है। टीम वही है जो मैंने आपको दी है, लेकिन मैं टीम प्रोवाइडर नहीं हूं, मैं पूरा अपनी जान लगाता हूं वीडियो में, एक एक चीज समझाता हूं। अभी दिखाऊंगा कल भी क्या बोला था और हुआ क्या है। लेकिन ये देखो 3 दिन में क्या किया। पैसे मत देखो, इसको मत देखो, पैसा दिखा के वो लोग लेके आते हैं जो बस नकली हो। पैसा मत देखो, जीते हैं ये देखो, और वही जरूरी है सेम टीम से। अभी आपको कुछ दिखाना चाहूंगा, एक आदमी से मिलवाने जा रहा हूं जो कल भी मिलवाने आया था आपसे, लेकिन आप मिले कि नहीं मुझे नहीं पता, एक बार मिल लेते हैं, मैं इसको जानता नहीं हूं, बट देख लेते हैं क्या क्या रहा था।
एक अच्छे चॉइस है, इनको आज प्रमोट भी कर सकते हैं। मैंने आपको जैसे बताया लेफ्ट हैंडर्स की कमी है, तो वो लेफ्ट हैंडर को ऊपर भी भेजा जा सकता है क्रुणाल पांड्या को। तो क्रुणाल
जो ग्रैंड लीग में रैंक 9 लेके आए हैं उनकी टीम देखी है, क्रुणाल तो ऑब्वियसली होंगे, डिकॉक नहीं थे। लॉजिक क्या बोलता है, लेफ्ट हैंडर आउट होगा तभी तो नेक्स्ट लेफ्ट हैंडर भेजेंगे ना, और कोई लेफ्ट हैंडर था ही नहीं उनके पास, तभी तो क्रुणाल को कहा था कल प्रमोट करेंगे। लॉजिक से गए थे। किसने बताया था आपको क्रुणाल प्रमोट होंगे? नाम बता दो एक बंदे का, मुझे एक बंदे का नाम बता दो, हाँ मेरा ही मत बोल देना, ठीक है, क्योंकि मैं भी नहीं जानता इसको। अब एक चीज और दिखाऊंगा, शायद कल इस आदमी ने यह भी आपसे बोला था कि शहबाज अहमद पहली बार इस आईपीएल में 4 ओवर करने वाले हैं। वीडियो देखी थी उनको तो पता ही है, जिन्होंने नहीं देखी थी सुन सकते हो।
उनकी बॉलिंग की बेस्ट परफॉर्मेंस आपको मिल जाए। अभी मैं क्यों कह रहा हूँ, शहबाज एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है, जब वो लेफ्ट हैंड से गेंदबाजी करेंगे राइट हैंडर्स को ज्यादा गेंदबाजी करवाएंगे उनके कप्तान फाफ डु प्लेसी। अगर आप नोट करो लेफ्ट हैंडर्स कौन से लखनऊ में, लखनऊ की टीम में
विकेट नहीं मिला 4 ओवर में, लेकिन 4 ओवर करेंगे, बताना भी इंपॉर्टेंट था, रन्स कर गए, आए ये भी हैं बेस्ट टीम में जो 11 मेंबर की ग्रैंड लीग टीम जीती होगी। तो ये चीजें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। यही नहीं तो एक और चीज देख लेते हैं। अब आप ये भी सुनने वाले हो कि डिकॉक की क्या प्रेडिक्शन थी, और साथ में ये भी बता दूं कि डिकॉक ही नहीं, हमने मैक्सवेल वर्सेस क्रुनल का भी मैचअप देखा था कि क्रुणाल ने उनको 3 बार आउट कर रखा है, इवन बाय भी किया था Exchange22 में याद होगा तो, जबकि लोग सेल मार रहे थे।
अब आप ये देख लो,
बैट्समैन जो इंडिया की टीम में अभी खेल रहे हैं, ठीक है।
आएगा अभी।
और डीकॉक की बात करते हैं, वो भी इंपॉर्टेंट है भाई, उनका थोड़ा सा अर्ली स्पेल का जो हेजलवुड के आगे इशू आएगा, अगर वो हेजलवुड को खेल गए तो आएंगे उनके भी बड़े रन, ठीक है।
नहीं खेल पाए, बड़े रन खा खाएंगे, पहले ही हेजलवुड ने आउट कर दिया। तो ये तो भाई रेगुलर होता आया है, मैंने आज आपको दिखा दिया, करते तो हम पूरी आईपीएल में आए हैं, अब दिखाऊंगा तभी शायद आपको याद आएगा, नहीं तो फॉलो अप करते रह जाएंगे जो करते हैं चीची, फिर मैं सोचता रहूंगा यार will the world accept me, यही होता जाएगा। आइए कल की तरह एक मिनट में ग्रैंड लीग पिक्स देख लेते हैं। वैसे वो क्रुनल पांड्या वाली प्रेडिक्शन के बाद ना मेरे मन में आ रहा है थग लाइफ वाले चश्मे मेरी आंखों के आगे आ रहे हो, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम बात करें कल की जो हमारी पिक्स थी उसके बाद आज की पिक्स तो अच्छे से देखना, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पे ये कुछ ग्रैंड लीग के प्लेयर्स हैं जिनको हम ट्राई कर सकते हैं, लेकिन सबको इकट्ठे ट्राई नहीं करना है। जितेश को ट्राई करना है, विकेट कीपिंग में है, थ्री डाउन पे भी आ रहे हैं, विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं, बेस्ट तो नहीं कर रहे, स्पिनर्स को बढ़िया खेलते हैं। कुलदीप यादव और अक्षर पटेल को टारगेट करेंगे जितेश शर्मा, ध्यान रखना। रॉबमन पावल थोड़ा सा ट्राई करना है, ज्यादा नहीं, बट प्रमोट भी हो सकते हैं। अभी तक कुछ नहीं किया, दस रन, बारह रन, पंद्रह रन या उससे भी कम ट्राई कर लेना, ठीक है। ओडियन स्मिथ को जरूर करना है, लिविंगस्टोन तो भाई पता नहीं क्यों आ गए इस कैटेगरी में, तो स्मॉल लीग में भी लेंगे, इनको मत देखना। ओडियन स्मिथ इसकी, उनको ट्राई करना है, विकेट भी मिल जाते हैं, रन भी मार लेते हैं, ठीक है। और यहाँ खलील का कम सिलेक्शन है तो उनको करना, शार्दुल का कम सिलेक्शन है, मैंने स्मॉल लीग में भी लिया है। जो अच्छे पिक्स हैं उसमें अर्शदीप बिल्कुल लेना है, स्लोअर वंस के लिए जाने जाते हैं, लेफ्ट आर्मर है, कम सिलेक्शन है, अच्छा कर सकते हैं, ठीक है, बहुत कम सिलेक्शन है। अर्शदीप का लॉजिक भी बन रहा है आज लेफ्ट आर्मर्स के आगे, आप देखो जब विकेट आती है दो तीन विकेट दे देते हैं बल्लेबाज, तो अर्शदीप वो काम कर सकते हैं। खलील भी है वही काम जो लेफ्ट आर्मर वाला बताया, दो हो गए, ओडियन और जितेश, ये चार प्लेयर थोड़ा थोड़ा करके ट्राई कर लेना, बहुत ज्यादा नहीं करना। शार्दुल और अक्षर को जरूर करना है, उनका कम सिलेक्शन है, लेकिन मैंने उन्हें स्मॉल लीग में भी लिया है, तो मैं यहाँ डिफरेंशियल क्या बताऊं, ठीक है। दोस्तों जो लोग अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल नहीं जुड़े, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जुड़ जाओ भाई, आप ही का फायदा है, जुड़ जाओ, काफी अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं, होपफुली आगे भी कंटिन्यू करेंगे। और टेलीग्राम पे जुड़ने के बाद दोस्तों से भी वीडियो को शेयर करो, अगर अच्छी लगती है वीडियो लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो। अभी जो हम ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशंस देखेंगे उससे पहले बहुत जरूरी है दोनों टीम्स का लाइनअप, दिल्ली और पंजाब दोनों टीम्स का लाइनअप आपकी आंखों के सामने है। अब देखो चेंजेस हो सकते हैं, मिचेल मार्श की जाने से हो सकता है टिम साइफर्ट आ जाए, या दिल्ली की टीम में तो चेंजेस ज्यादा हो सकते हैं। पंजाब में मयंक अग्रवाल वापस आने चाहिए, लेकिन बाई चांस मान लो मयंक अगर नहीं आते वापस, वापस नहीं आए अगर, तो फिर वो कॉम्बिनेशन में मयंक को मत लेना, ठीक है, समझ के चलना। ये समझाने के लिए आपको है, नौ रैंक आपकी समझ के ही आएगी। अगर आपको लगता है कि नब्बे लाख लोगों में नौ रैंक लाना बस टीम बना के ले आओगे बिना लॉजिक के, तो भाई वो वो सिर्फ वो गुरुओं के ही काम है जो बोल सकते हैं आपको, मेरे से तो नहीं होगा वो, झूठ मैं बोलता नहीं हूँ। अब यहाँ पे हम बात करें मेरे कॉम्बिनेशंस की, देखो दोनों टीम का ओपनिंग पेयर अच्छा है। मैंने आपको याद होगा पिछली वीडियो में दिखाए थे head to head stat, Shikhar Mayank खेले अलग अलग टीम से थे, पिछले साल शिखर दिल्ली में थे, आज पंजाब में है, ठीक है। लेकिन मयंक और शिखर ने दोनों head to head last years में अच्छे खासे रन किए, in fact man of the match भी बने थे, तो उनके भी हम कॉम्बिनेशन देखेंगे ओपनर वाले। लेकिन पहले दिल्ली के पृथ्वी शॉ और डेविड वार्नर यहाँ पे ओपनिंग करने वाले हैं। मान लेते हैं फुल टारगेट वो चेस करेंगे, ठीक है। डेविड वार्नर और पृथ्वी शॉ, उन दोनों को मैंने लिया। पांच बॉलर मैंने दिल्ली के ले लिया मैंने, आप देखोगे अगर ऑल फाइव बॉलर्स यहाँ पे दिल्ली के ले लिए हैं, कोई भी नहीं छोड़ा, ठीक है। लेकिन इसमें मुझे क्या कोई पंजाब का बॉलर चाहिए? चाहिए ही नहीं, क्योंकि मैं चाह रहा हूं सारा का सारा टारगेट दिल्ली के ओपनर ही चेस कर दें। पंजाब से सिर्फ चार बल्लेबाज लो जो आपको लगता है स्कोरिंग करेंगे, क्योंकि अगर दोनों ओपनर से मुझे रन चाहिए, फुल चेजिंग चाहिए, तो विकेट कहां जाएगा? विकेट ही नहीं जाएगा, तो मुझे कोई बॉलर नहीं चाहिए। सिंपल ओपनर प्लस फाइव, ठीक है। समझाया कई बार अब तक तो आपको पता है, लेकिन कोई नई व्यूअर है तो ओपनर प्लस फाइव इसको बोलते हैं, ठीक है। फॉल्स वन, फॉल्स वन क्या होता है? अब देखो ये पांच बॉलर हमने लिए हैं, हर कोई तो विकेट नहीं लेगा। अगर आपको लगता है कोई विकेट नहीं लेगा वो बॉलर हटा दो। मैंने इसमें से एक बॉलर हटाए हैं, ठीक है, और वो बॉलर हटाने के बाद आप देखोगे एक बल्लेबाज बढ़ा लिया है। अब आप देखो यहां पे एक बॉलर आपको कम देखने को मिल रहे हैं, शार्दुल ठाकुर इस टीम में नहीं है। शार्दुल ठाकुर की जगह इस टीम में मैंने चेंज कर लिया है, ओडियन स्मिथ को ऐड कर लिया। अब शार्दुल को अगर जीरो विकेट मिल रहा है, अगर शार्दुल ठाकुर जीरो विकेट ले रहे हैं, ओडियन स्मिथ ने अगर दस भी रन कर दिए ना, तो ये उनसे ज्यादा पॉइंट देंगे। ये ऐसे कॉम्बिनेशन काम आते हैं। मेरा फेवरेट फॉल्स वन है, opener plus five maximum time, बहुत रेयर चलता है, बहुत रेयर। ये नहीं है नहीं चलता, चलता है, लेकिन फॉल्स वन मैक्सिमम यूजेज है, कोई ना कोई कर ही जाता है फॉल्स वन वाला काम, हमेशा मैंने ये देखा है। अब डीसी बैट फर्स्ट, अब देखो ये हमने देखा था कि ओपनर्स वही हैं, चल वही ओपनर्स रहे हैं, ठीक है, आज भी वार्नर और शॉ इस टीम में भी। लेकिन पहले बल्लेबाजी अगर दिल्ली की आ जाए फिर क्या करोगे? चेजिंग तो है नहीं। पहले बल्लेबाजी आ जाए तो आपको दिल्ली से फिनिशर भी चाहिए, क्योंकि ये दोनों मान लो पंद्रह ओवर में कर गए, डेढ़ सौ पे जीरो है मान लो, मान लेते हैं, तो सीधा सीधा पंत और पॉवल नेक्स्ट आएंगे, ठीक है, क्योंकि फिनिश करेंगे। फिर वन डाउन पे अगर सरफराज है वो नहीं आएंगे, सरफराज नहीं तो कोई नॉर्मल प्लेयर है और कोई वो नहीं आएंगे, सीधा पंत और पॉवल फिनिशिंग करने आएंगे। और इस केस में ना मेरे पास डेथ बॉलर भी है, क्योंकि डेढ़ सौ पे मैं विकेट तो मान रहा हूं, तभी तो ये दोनों आएंगे। पहली इनिंग्स में अगर आप ओपनर्स हिट मान रहे हो ना, जैसे कल फाफ डुप्लेसी जिसने हिट माने, विकेट तो कहीं ना कहीं गई ना बहुत सारी, तो ये बॉलर्स तब काम आएंगे। इस केस में तो बॉलर मुझे चाहिए नहीं थे पंजाब के, इस केस में चाहिए है मुझे, ठीक है, ये इसलिए मैंने आपको समझाया है। अब आप ये देखना, मजा आएगा इसमें, ध्यान से देखना। कॉन्सेप्ट वही है लेकिन कुछ कुछ चेंजेस जो पहले दिखाए थे कॉन्सेप्ट रिपीट नहीं कर रहा, कुछ अलग है। अब देखो ये ओपनर प्लस फाइव चेज है सिंपल, जो अभी दिखाया था दिल्ली वाला, वो अब मैं आपको दिखा रहा हूं पंजाब से। इसमें इनके पांच बॉलर हमने पिक कर लिए, दोनों ओपनर ले लिए, दिल्ली से सिर्फ बल्लेबाज लिए, बॉलर हमें चाहिए नहीं क्योंकि दोनों ओपनर से हम चेज मान रहे हैं। अब एक टीम तो चेस करेगी, अगर दिल्ली चेस करती है पिछले वाली टीम से कुछ चेंजेस करके लगा लेना, नहीं तो इसमें कुछ चेंजेस करो, एक दो बल्लेबाज बदल लो, रन ही तो चाहिए। फॉल्स वन ले लो, शार्दुल ठाकुर, अक्षर पटेल, इतने बढ़िया फॉल्स वन है आज दोनों, बहुत बढ़िया दोनों, ठीक है। अब आप ये देखो टॉप थ्री प्लस फोर, पिछले स्लाइड में ये तो नहीं था, टॉप थ्री प्लस फोर मतलब टॉप थ्री लोग इसमें चेस कर रहे हैं। अब नंबर थ्री पे कौन है? जॉनी बेस्ट्रो है, सीधा सीधा नंबर थ्री पे आ गए। अब जॉनी बेस्ट्रो से मुझे रन चाहिए, लेकिन मेरे सीवीसी तो वही लोग हैं, तो मैं इनसे तो रन मान रहा हूं, मान रहा हूं कि अगर 150 का टारगेट है, 110 पे भी अगर आउट हो जाए, उसके बाद जॉनी आके 20-25 मार जाए, मेरा फायदा है। लेकिन जॉनी की बैटिंग तभी आएगी ना कोई आउट होगा तो, वो आउट करने के लिए शार्दुल ठाकुर मेरे पास है और शार्दुल ठाकुर रन्स भी कर सकते हैं, तो काइंड ऑफ एक फॉल्स वन भी बन जाते हैं। ये शार्दुल ठाकुर अगर इनमें से किसी को आउट करते हैं फायदा होगा। और शार्दुल के मैचअप उठा के देख लो, शिखर को भी आउट कर रखा है, अग्रवाल को भी, मैचअप साथ में यूज कर लिया, ठीक है ना। अब टॉप फोर प्लस थ्री पंजाब की वही टीम है, एक बॉलर यहां से हमने वैभव को कम किया था, यहां पे हमने वैभव और ओडियन दोनों को कम कर दिया, लिविंगस्टोन को ऐड कर लिया। टॉप फोर हमारे पास आ गए बेस्ट्रो, शिखर, अग्रवाल और लिविंगस्टोन, दोनों इंग्लिश प्लेयर्स को मैंने कैप्टन कर दिया। अब मुझे धवन और अग्रवाल से रन चाहिए 20, 25, 30, इससे ज्यादा नहीं, क्योंकि ये आने चाहिए ग्रैंड लीग विन की टीम में, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन अगले दो हैं, तो विकेट मुझे चाहिए, इसीलिए शार्दुल और अक्षर टीम में है विकेट निकालने के लिए, ठीक है। अक्षर का मैचअप नहीं उतना अच्छा, लेकिन खराब भी नहीं है, रोक के रखा है, विकेट नहीं मिली, लेकिन मैंने बैक किया है क्योंकि ये दोनों बल्लेबाजी भी कर लेते हैं, ठीक है। अगर चेजिंग भी मिल रहा है यहाँ पे पंजाब को, तो इन दोनों को कुछ रन करने का मौका मिल सकता है। मेरे आज के फॉल्स वन और फॉल्स टू दोनों मेन प्लेयर है, मोस्ट लाइकली स्मॉल लीग में भी लूंगा, ठीक है। अब ये फॉल्स टू देखो, पहले फॉल्स वन देखा था, एक बॉलर हटा के एक बैट्समैन बढ़ाया था, इसमें फॉल्स टू भी कर सकते हो, नहीं करता तो और भी बता रहा हूं। अगर आप यहां देखो, शिखर और मयंक सीवीसी हैं, ठीक है। पंजाब के बॉलर तीन ही लिए हैं, जरूरी नहीं है पांचों के पांचों ही विकेट लें अगर चेजिंग कर रही है पंजाब। अगर दो प्लेयर विकेट नहीं ले रहे तो एक बैट्समैन तो मैंने बढ़ा ही लिए। दिल्ली के कितने बैट्समैन हैं, तीन बल्लेबाज और अक्षर और शार्दुल। अब अक्षर और शार्दुल फॉल्स बन सकते हैं, ठीक है, फॉल्स टू हो गए ये दोनों। पीयूष भाई क्या हम यहाँ पे बेस्ट्रो को ले सकते हैं? बिल्कुल बेस्ट्रो को ले लोगे तो आपका क्या हो जाएगा, फॉल्स के साथ साथ ये दोनों अगर आउट भी कर दे, कर भी तो सकते हैं ना आउट, तो एक नंबर थ्री का बैट्समैन भी कवर हो गया, बेस्ट्रो ले लिया तो। अगर लियाम लेना है तो एक बॉलिंग का ऑप्शन बढ़ गया, ठीक है, लियाम लेना है तो, और नंबर फोर पे भी आएंगे वो। या सिंपल अगर लग रहा है सिर्फ धवन और अग्रवाल ही चेस कर देंगे तो दिल्ली का बल्लेबाज लेना, फिर अग्रवाल को, फिर इनफैक्ट बेस्ट्रो को लेने की जरूरत नहीं है। तो ये फॉल्स टू था, लेकिन उसमें लास्ट प्लेयर आप बेस्ट्रो, लियाम और कोई दिल्ली का बल्लेबाज ले सकते हो। अब आप देख रहे हो मेरी फेवरेट एप्लीकेशन, और जो ये एप्लीकेशन सबसे one of the most genuine है इन फैंटेसी क्रिकेट, ये बहुत बढ़िया एप्लीकेशन है। अगर आपने Exchange22 को डाउनलोड नहीं किया, ट्राई करके देखिए भाई, one of the best experiences fantasy का आपको मिल जाएगा। स्टॉक मार्केट में जिसको इंटरेस्ट है इसमें वैसे ही आपको इंटरेस्ट आएगा। ये क्रिकेटर्स का स्टॉक मार्केट है, लेकिन अच्छी बात पता है क्या है, दस रुपए से तीन सौ चार सौ रुपए भी आप इसमें कमा सकते हो। लोग कमा रहे हैं, मेरे फॉलोअर कमा रहे हैं और बहुत लोग कर रहे हैं। बढ़िया बढ़िया लीडर बोर्ड प्राइजेस है, बहुत कुछ है। आईपीएल के लिए अगर आप देखो तो बहुत इंटरेस्टिंग है, ठीक है, ट्राई करके देखना। लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। FORECAST Code से जाओगे दस हजार गिव अवे का रोज मौका पाओगे। जस्ट फैंटेसी नेम, अपना टीम नेम आपको मिल जाएगा बनाते ही, फैंटेसी नेम उसको मेंशन कर दो कमेंट में, आराम से आप गिव अवे जीत सकते हो। मजेदार, रोज दस विनर्स निकाल रहा हूं एक हजार रुपए वाले, ठीक है। अब आप यहां मेरी बाइसेल पिक्स देखोगे, लेकिन उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज, कल जो मैंने बाई सेल पिक्स दी थी लगभग सब सही गई है। मैंने फाफ डु प्लेसी सेल में दिया था, जो सही है वो बताता हूँ। फाफ डु प्लेसी ने थोड़ा सा लॉस दिया होगा, लेकिन फाफ डु प्लेसी को मल्टी बैगर भी किया था। वर्ड ज्यादा मेरे कल के वीडियो में कि इनको मल्टी बैगर भी करना, चलेंगे तो इतना चलेंगे कि सीधा 10 से 70-80 रुपए दे जाएंगे। हजार लगाए थे तो वो 7-8 हजार बन गए होंगे सिर्फ हजार की इन्वेस्टमेंट से। तो ये समझो कि समझ के खेलना इंपॉर्टेंट है। बाकी के प्लेयर देखो, क्रूनल अच्छा करके गए, होल्डर ने हमें प्रॉफिट दिया, हर्षल ने प्रॉफिट दिया, लगभग सभी प्रॉफिट देके गए थे। शबाज ने भी प्रॉफिट दिया, कौन देके गया लॉस? जितने लिए थे मेरे को लगता है फाफ के अलावा सभी। दिनेश कार्तिक ने एक रुपये का ही सही प्रॉफिट दिया था, तो कवर हो गए थे अपने और मजे से ज्यादा ही जीते होंगे आप। तो ये आज की मेरी पिक्स हैं, इसमें आप जो बदलाव करना चाहो कर सकते हो। मैं जस्ट आपको एक हेल्प करने की कोशिश करता हूं। मेरी पिक्स ये रहेंगी, ठीक है। मैंने अर्शदीप को बाय किया, थोड़ा रिस्की है, ठीक है। अगर पंजाब की पहले बॉलिंग है थोड़ा सा ले लेना, ज्यादा नहीं। अक्षर लिया है मैंने, शार्दुल लिया है, मल्टी रोल प्लेयर्स हैं, ओवर भी डालते हैं, बल्लेबाजी भी कर लेते हैं। सेल में मैंने प्रभसिमरन सिंह को और वैभव को किया है। हो सकता है प्रभसिमरन सिंह ना खेले, वैभव खेल रहे हैं, मुझे नहीं समझ आता पंजाब की टीम ऋषि धवन को क्यों नहीं खिला रही, ठीक है। बेनी होवल भी है, उनको भी नहीं खिला रही, दोनों तगड़े प्लेयर हैं। ये बंदे कभी भी आपको खेलते दिख जाए ना, सीधा सीधा टीम में ले लेना बेनी होवल या फिर इवन ऋषि धवन को। अब हम बात करेंगे होल्ड में, होल्ड की पिक्स, ठीक है। ये मल्टी बैगर है, ये आपको जिताएगा दस रुपए से अस्सी रुपए, सौ रुपए, या रिस्की पिक लेते हो ना, मान लो शार्दुल पे अभी दस रुपए का ढाई सौ मिल रहा है, अगर शार्दुल इस मैच में हाईएस्ट पॉइंट देते हैं और आपने ले रखा है दस रुपए, उसमें भी एक रुपया बोनस जाता है, नौ रुपए में ढाई सौ रुपए जीत सकते हो आप। अब आप पिक देख लो, मैंने वार्नर को किया है, बेस्ट्रो को जरूर करना, ठीक है, बेस्ट्रो मस्ट हैव है। मयंक अग्रवाल को किया है, शॉ को किया है, ऋषभ पंत को किया और शिखर धवन को किया है। देखो मैं आपको जेन्युइन चीज बताता हूं, अगर मैं आपको ये बता रहा हूं ना Exchange22 सबसे अच्छी चीज है, मजेदार है, खेल के देखो, तो ये भी बताऊंगा फ्लॉ क्या है, क्योंकि मैं अच्छी चीज और जेन्युइन चीज बताता हूँ। इनका जो पॉइंट सिस्टम है मुझे बल्लेबाजों के फेवर में लगता है, ये मेरा मानना है, क्योंकि बल्लेबाज इजीली पॉइंट कमाते हैं। यहाँ पे एक विकेट के बीस पॉइंट है, लेकिन आपको पता है एक पचास करने पे ही वो तीन विकेट से ज्यादा पॉइंट दे देंगे। जिस दिन यहाँ पे बटलर ने हंड्रेड किया, यूजी चहल ने पांच विकेट, बटलर बना था मेन, वैसे तो हर जगह ही उनके ज्यादा पॉइंट थे, बट यहाँ पे बल्लेबाजों को हल्का प्रेफर कर सकते हो। बट वही है, गेंदबाज जो लेगा रिटर्न भी ज्यादा लेगा। जिस दिन उमरान मलिक ने लिए दस के आई थिंक तीन सौ से ऊपर तीन सौ अस्सी या दो सौ अस्सी कुछ ऐसा रिटर्न देके गए थे, ठीक है। तो डाउनलोड करना है। अभी देखो ये दोनों टीम्स है बॉलिंग गलोर, मैंने बॉलर्स के ऊपर खेला है, इसमें बॉलर ज्यादा लिए हैं, ठीक है। लो स्कोरिंग मैच जब हो तो ऐसा आप कॉम्बिनेशन रखें, बल्लेबाज वो रखो जो विकेट इजीली नहीं देते, गेंदबाज वो लो जो विकेट ज्यादा लेते हैं, और विकेट कीपर्स की भी इसमें अच्छी पोटेंशियल है, क्योंकि विकेट कीपर ही जब आउट ज्यादा हो रहे हैं बॉलिंग गलोर, बॉलर्स ले रहे हैं, डिसमिसल्स आती है ना, स्टंपिंग आता है, कैच आता है, तो ये चीजें भी ध्यान में रखो। अब देखो ये बॉलिंग गलोर है डीसी फेवरेट, मैंने डीसी के सात प्लेयर लिए हैं। यहाँ पे अर्श, यहाँ पे अक्षर पटेल और शार्दुल ठाकुर को सीवीसी किया, बल्लेबाजी के साथ गेंदबाजी देंगे।
रहमान, कुलदीप, खलील को लिया, रहमान को वैसे ही लोग कम ले रहे हैं, सीवीसी ट्राई कर लेना आज, बोला है वैसे भी मैंने आपको, ठीक है। रबाडा, चाहर, धवन और अग्रवाल लिए यहाँ से, ये प्लेयर्स विकेट इजीली नहीं देते, वार्नर और शॉ में कोई एक ले लेना, ठीक है। पंजाब के फेवर में ये ये दिल्ली के फेवर में थी, ये पंजाब के फेवर में बनाएंगे, ठीक है। अब पंजाब के फेवर में देखोगे सात प्लेयर पंजाब के फेवर में है, ठीक है। सात प्लेयर यहाँ पंजाब के लिए, रबाडा कप्तान, वाइस कैप्टन चाहर। रबाडा को अगर कप्तान किया, मैचअप साथ में दिखाया है। वार्नर को पांच बार आउट किया है, वार्नर मेरी टीम में नहीं दिख रहे आपको इस रीजन से। ये पंजाब के फेवर में है, पंजाब के बॉलर ज्यादा लिए हैं। पंजाब के तरफ से विकेट कीपर जितेश को भी ऐड कर सकते हो क्योंकि डिसमिसल्स में आएगा नाम, ठीक है। तो वो भी विकेट कीपर भी बहुत अच्छे फॉल्स वन बनते हैं और बॉलिंग ऑलराउंडर्स, ये मेरे फेवरेट है, मल्टी रोल वाले प्लेयर, ठीक है। अब आप ये टेलीग्राम में जुड़ सकते हो, ठीक है। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक है, रोज एक एक बात बोलता हूँ, कितनी बार बोलूं, मजेदार वीडियो आती है, टेलीग्राम में जुड़ो। यूट्यूब पर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो मेरे भाई, जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दो। अब हम देखेंगे लास्ट स्लाइड, इसमें मैंने टीम्स बनाई है। रिवर्स कैप्टन, देखो रिवर्स कैप्टन सेम इनिंग्स में हमें परफॉर्मेंस चाहिए, एक गेंदबाज से एक बल्लेबाज से। मुस्तफिजुर कप्तान है, वाइस कप्तान आपको इस केस में कोई भी कर लेने हैं, या शिखर धवन मयंक ले रहे हो तो वो, या फिर बेस्ट्रो। मैंने बेस्ट्रो को बैक किया है। Now if Bairstow यहाँ पे अच्छे खासे रन्स कर जाएं, देखो मैंने मयंक को यहाँ पे नहीं लिया तो मुझे मयंक की विकेट चाहिए। मुस्तफिजुर पहला और तीसरा ओवर भी डालते हैं, डाल सकते हैं, मतलब जरूरी नहीं है, इस आईपीएल में डाला भी है, कुछ मैचेस में नहीं भी। तो मुस्तफिजुर या ठाकुर से मुझे वो विकेट चाहिए। उसके बाद मुझे रन्स चाहिए शिखर धवन और बेस्ट्रो से, स्पेशली बेस्ट्रो से। लेकिन एक टाइम पे मैं चाहता हूँ वो आउट हो जाए चौदह पंद्रह ओवर के बाद, ठीक है, अच्छा खासा सत्तर मारने के बाद, साठ मारने के बाद, जो बेस्ट्रो कर सकते हैं। बेस्ट्रो ने वो काम किया। डेथ में आके मुझे मुस्तफिजुर से तीन विकेट यहाँ पे चाहिए, वो तीन विकेट ले गए, उनका काम हो गया, ठीक है। यही इनिंग्स में तीन विकेट अगर आ जाए, यूजी चहल ने जिस इनिंग्स में पांच विकेट ली, श्रेयस अय्यर ने भी तो अस्सी मारे थे ना, क्यों नहीं हो सकता? कौन सोचेगा, कौन कहेगा भाई श्रेयस अय्यर भी कप्तान कर देता हूँ, यूजी चहल वाइस कप्तान। बहुत कम लोग, कुछ वैसा ही कॉन्सेप्ट हमने किया है, कम लोगों वाली सोच रखेंगे तभी तो बहुत लोगों में ऊपर जाएंगे। ये कॉन्सेप्ट यहाँ मैंने कैरी किया है, आप चेंज कर सकते हो। अब ये मेरी लास्ट है, थोड़ी फ्री स्टाइल टीम है, अपने मन से करी हुई टीम है। इसमें मैंने कप्तानी कुलदीप यादव को दिया। कुलदीप यादव के यहाँ पे इस ग्राउंड पे जिसको नहीं पता, कुलदीप यादव के दो मैच में सात विकेट है। पहला मैच जो हुआ था उन्होंने I think Mumbai के सामने खेला था, तीन विकेट निकाले थे। दूसरा मैच उनका हुआ था कोलकाता के सामने, चार विकेट निकाले थे। तो दो मैच में इस ग्राउंड पर सात विकेट है। ये वही ग्राउंड है जहां पे एक मैच में पांच विकेट निकाले थे यूजी चहल ने। ब्राबोर्न स्टेडियम में ये मैच होने वाला है। पहले एमसीए पुणे में था, अब एमसीए पुणे में नहीं हो रहा कोविड की वजह से, ठीक है। दिल्ली कैंप में कोविड आ गया था, पैट्रिक फारहाट उनके कोच को, उनके इवन डॉक्टर को कोविड हो गया, एंड एक प्लेयर मिचेल मार्श को। तो ये एक फ्री स्टाइल टीम है। कुलदीप को अगर मैंने कैप्टन किया है, सिर्फ मैंने टॉप थ्री ही लिए हैं यहाँ पे, पर मैं चाहता हूँ आठवें नौवें ओवर के बाद कुलदीप रेगुलर विकेट ले। इनफैक्ट लिविंगस्टोन भी है, आप एक आधा बैट्समैन घटा भी सकते हो, बट बेसिक इसमें मैं आपको कुलदीप यादव को एज कैप्टन दिखाना चाहता था। लेफ्ट आर्मर खलील का भी यहाँ पे परफॉर्मेंस आया है, एक और left armer Mustafizur, left armers को बैक किया इस कॉम्बिनेशन में। अगर दोस्तों आपको लगता है इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला तो मुझे अच्छा लगेगा अगर आप चैनल पर सब्सक्राइब कर लेते हो और FORECAST फैमिली में जुड़ जाते हो, क्योंकि FORECAST फैमिली में जुड़ोगे तो बढ़िया ही करोगे। चलिए अगली वीडियो में मिलते हैं।